नमस्कार दोस्त वागत है आपका मेरे यूटूब चैनल यूटूब ट्यूब्स पर तो गाईज आज मैं आपकर बताना वाला हूं कि अपने यूटूब वीडियो पर हम थमनेल कैसे लगाते हैं वीडियो को एंड तक देखते रहिए तब आपको समझ में आएगा कि आप अपने यूटूब यहीं बताने वाला हूं तो गाईज आज मैं आप लोगों को यही बताने वाला हूं कि अपने यूटूब वीडियो पर पर रगमनेल कैसे लगा जाता है तो गाईज वीडियो को एंड टब रिखते रहिए तभी आपको समझ में आएगा कि आप अपने YouTube वीडियो पर thumbnail किस प्रकार से लगा सकते तो आपका ज्यादा समय ना लेते हुए करते हम अपना वीडियो स्टार्ट और देखिए कि thumbnail कैसे लगाया जाता है तो चलते हम अपने मोबाइल के स्क्रीन पर वीडियो को end टब देखते रहे तभी समझ में आएगा आपको मैं तो आप बोलोगे कि मुझे समझ में नहीं आया तो दोस्तों आपको क्या करना है सिंपली प्ले स्टोर से एक एप डाउनलोड करना है जिसका नाम है YT Studio जैसे आप YT Studio भी जाएंगे तो यहाँ पर आपने जब अपना वीडियो अपलोड कर रखा है उस वीडियो को आपको करना है क्लिक जैसे आप क्लिक करते हो तो देखिए उपर में एक Pencil का सिंबॉल दिया हुआ है अब वो Pencil के सिंबॉल को करना है हमें Simply Click Pencil को Simply Click करने के बाद में देखिए फिर से उपर में Left Side में एक Pencil का Option दिया हुआ है तो यहाँ पर करना है हमें Pencil को फिर से क्लिक अब यहाँ पे option आ गया है आपका download thumbnail अगर आप download करना चाहते हो तो download करके भी लगा सकते हो लेकिन आपने बनाया हुआ thumbnail को देखे यहाँ पे लिखा हुआ है change और plus का symbol दिया हुआ है तो यहाँ पे करना है आपको simply click यहाँ पे आपको जो भी thumbnail उठाना है यहाँ से जैसे मैं यह बता रहा हुआ आपको स्रीफ बताने के लिए मैंने यह उठा लिया है और यहाँ पे करना है आपको उपर में option दिया हुआ है done का option जैसे ही आप done करोगे तो आपका thumbnail हो जाएगा save देखे उपर में save का option दिया बारिक से बारिक चीजों का वीडियो में आपके लिए लाते रहूंगा तो चलिए मिलते हम next वीडियो में thank you